हेलो गाइज वेलकम बैक टो माई चैनल रोई वीज तो कैसे हो आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे तो आज जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास यहां में अम्टी 15 खड़ी है जो कि वर्जन वी टू है और जो कि 2022 का वेरियंट है मातर तीन महीने परान यह बाइक ह करेंगे कि वीवन से वीटो में क्या-क्या चेंजिस हुए हैं लस में क्या-क्या पीचर नहीं अपडेट हुए हैं क्या कुछ इसका इंजन रिफाइंड हुआ है पहले के मुकाबले और क्या यह एवरेज देगी और क्या इसकी कॉस्ट है सारी चीजे आज इससे यामा हुआ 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 है कौक की अचसी में का भीद बनों की अचसी 5 5 5 5 5 6 8 9 10 10 12 12 14 16 16 तो यह फर्स्ट फॉल इसका फ्रेंड से लूग है लूग आप देख रहे हैं कितना क्लासी लूग है इसका बिल्कुल अलग अब तक ऐसी किसी का भी बाइक का लूग ऐसा नहीं आया फ्रेंड से जो इसमें आपको यह आगे से देखने मिलेंगी यह बिल्कुल आखों की तरह यह इसका प्रोजेक्टर हो गया जो इसका आपका क्या बोलते हैं प्रोजेक्टर हो गया यह हाई लैंप और लोबीम दोनों पर काम करता है तो फ्रेंड से कुछ इस तरह गया है इंडिकेटर इसमें नॉर्मल हैलोजन वाले मिलेंगे जोगी वीवन में भी और वीटु में भी सेम यह आ रहे हैं तो इसमें चेंजिज नहीं है चेंजिज आपको बताओं तो मैं यह शोकर है इसके यह शोकर पहले नॉर्मल आते थे यूवी के शोकर आये तो यह मॉर एब्सॉर्ब करते हैं जो गड़्ड़वड़़्ड नॉर्मल अगर आप चलें हुआ है और यह सिंगल चैनल ABS आती है इसमें खाली आपको फ्रेंड में ABS देखने में मिलेगा बैक में कोई ABS नहीं है जो कि पहले भी सेम यही था तो इसमें कोई चेंज नहीं है इंजन थोड़ा बहुत रिफाइंड किया है बस और इसकी टैर साइज की बात करें तो टैर साइज आपको देखने में मिलेगा आपको 100-80 का और 17 इंच के इसके टैर है वील आप देख रहे हैं वील का डिजाइन क्या है ओरेंज कलर के थोड़े ओरेंज टाइ इसकी बात करें तो बैक में मिलेगा आपको इसमें 140-70 और 17 पीछ के टैर है वो थोड़ा ब्रॉड दिया हुआ है जोगी ग्रिप के लिए काफी बढ़िया है ग्रिप जादा बनती है इससे तो फर्स्ट अफ आप आल हम इसके इंजन की बात करते हैं इंजन में इसको आपक इंजन है और जो मैक्सिम्म टॉक प्रोडियूस करते है 14.1 एनम की टॉक प्रोडियूस करता है इंजन जो इसका नमबर आफ वन स्लैंडर इंजन है इसका और यह आपका फ्यूल इंजेक्शन वाला है इसमें आपको यहां पर यह रेडियेटर भी मिलेगा जो कि इंजन को अन्फंडर करने के लिए इस्तुलाल किया जाता है और यह 6 इंजन में आती है विने के बावजुद इसका इंजन जो वी 1 के मुकाबले काफी जो वी 2 इसका नय वेरिंट आयों काफी इंजन रिफाइंड किया हुआ और यह 6-6 गर किये आती है तो इसकी पीकप तो इंजिन में जो चेंज हुआ है V1 के V2 के मुकाबले तो इंजिन थोड़ा बहुत रिफाइंड किया हुआ हुआ है प्रेंट ब्रेक का जो डायमेटर है 280 mm का इसकी डिस्प्लेट है और जो बैक के डिस्प्लेट का डायमेटर है वो रहाएगा आपका 220 mm का अब इसकी साउंड की बात करते हैं साउंड इसकी मैं आपको सुनाता हूँ तो यह इसकी साउंड है कमेंट करके बताएं आपको इसकी साउंड एक्जॉस्ट की कैसी लगी और वाली टिक टाक साउंड है अपनी अब चलते हैं इसके रियर की तरफ रियर की तरफ में आपको LED टेल लाइट देखने हूं मिलेगी जो कि LED आपके इंडिकेटर नॉर्मली हेलो जैन जो मैंने बताए थे आपको यहां पे साइड में रिफ्लेक्टर भी दिये हुए कंपनी ने और पीछे आपको टैर गार्ड य यह भी देरिये कंपनी और इस तरफ की बात करें यह आपके ग्रिप होल्डर हो गए जो पिलर सीट के लिए काम आएंगे जो पिलर सीट पर बैठेगा सीट आपकी नॉर्मली दो बंदे आराम से आजाएंगे पिलर बेसक छोटी है पर दो आड़ आराम से एडजस्ट होके दिखकर नहीं है जो इसमें चैन स्पोक दिये वे चैन जो दिये हैं इसके जो आते हैं नॉर्मली 48 आते हैं जो पर इसमें आपका 52 स्पोक दिये वेए चैन में जिससे कि आपकी जो पिक अप है टॉर्क है वो ज़्यादर मिलेगी और जो आपको गाड़ी का उठान होता है तो सुरु में वह भी बहुत अच्छा देखने मिलेगा और बाइक के मुकाबले है यह सबसे बड़ी है इसमें चीज जो दीगी है चैन में यह सबसे बड़ी है इंजन मैंने आपको बताई दिया तो साइड में यहां MT की बैचिंग देखने मिलेगी आपको और आगे की तरफ यह थोड़े वैंट से दिये वे है इस्टाइल लुक कर दिखाने के लिए यामा का लोगो हो गया है यह टैंक पर और यहां पर भी कुछ बैचिंग देखने मिलेगी यह MT की 24 की यहां पर लगती है जोगी टैंक के थोड़ा नीचे ही है यह इसका टैंक होगे 10 लीटर का जो इसमें Ground clearance देखने मिलेगा आपको इसमें 170 mm का Ground clearance देखने मिलेगा जोगी नौर्माली ठिक टाक है तो अब चलता है इसके instrument cluster की तरब instrument cluster में आपको देखने मिलेगा यह fully digital इसका instrument cluster है इसमें आपको डेर की notification यहां पर आ जाती है कौनसे गेर वायक्शलरी है प्लस उसके यहां पर आपको यहां पर यह इसका फ्यूल मीटर हो गया फ्यूल मीटर है किलो मेटर हो गया नॉर्मली आपके जो आपके फोन के नौटिफिकेशन होते हैं एप के थूँह यहां पर पता चल जाएंगे प्लस कावध सारी MTA से रिलेटेड हैं उसमें और भी जो इसका टैंक है इसका फ्यूल टैंक यह आपका 10 लीटर का सविशेंट है इसके मुकाबले जो देगी आपको 40 नॉर्मली सिटी में दे देगी और हाइवे वे सब्सक्राइबरेज भी ठीक ठाक मिल जाएगा आपको क्योंकि एक सो पच्पन सीची की है तो यहीं इससे हम सकते हैं कि इतना आवरेज दे सकती है बस यह कि आपके सामने सारे यह मैंने आपको टोटली इसका लूग दिखा दिया इसके सारी चीजे बता दी क्या कैसमें कुछ चेंज है क्या नहीं है पहले के मुकाबले तो इसमें अपना इसका आइस फ्लू कलर आता है यामा का यह काफी स्टाइलिस है और काफी डिमांड में है इस टैम यह बाइक पूरे ओल एक्स पे अगर आप से प्रीसेल वैल्यू की बात करो तो पूरे ओल एक्स पर सिर्दों एंटी सेल में वह भी वेरियंट वी उनिज़ बीस है तो प्रीसेल वैली उतनी तगडिय है कि कोई भी जिसकी सी परसन के पास है वह सेल नहीं करना चाहरा क्योंकि इसा पता है चीज है चीज में जान भी है क्योंकि कंपनी यहामां एंटी 15 दे रही है तो पब्लिक खाम का क पीछे खाली नाम ही चल रहा है यह एंटी का वाइक में दम है जबी पब्लिक एंटी के पीछे खिचा हो आ रहा है एप जैट से ज्यादा यहामा की सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो पर इसकी टॉप स्पीड की बात कर लें टॉप स्पीड है आपके अरांड वन 30 किलोमे यह अपनी रोड पे अपने हेलमेट लगा चले सब चीज से रोड पे चले तो सेफटी के साथ चले और जो इसकी 0200 किलोमेटर पर आवर स्पीड आप कवर करेंगे तो 12.8 सेंड में कवर कर लेगी 0200 तो पीकप काफी उठान काफी बढ़ी है इस बाइक का तो अब इसकी प् बात करें तो प्राइज जो इसका एक्सोरूम प्राइज हो वाल लैक्सिफाइब थाउजन और बागी ऑन रोड की बात करें तो टैक्स जूड़के जो भी जिसका शैर से आप लेंगे तो उसके साब से गवर्मेंट की टैक्स के अनुसार यह आपको पढ़ जाएगी तो इ पर नीचे भी डिपैंड करता है तो यह मैं एक आपको इसमें राइड भी दिखा रहा हूं तो आप देख लीजिए कैसे इसमें गेर इंडिकेशन चेंज होते हुए भी आपको नज़र आ रहे होंगे सब इसमें टीडिटल है विक आपके सामने हैं आपके अंडिंग काफी बढ़िया वाइक की लॉंग रूट का आप अराम से चला सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें आपका हाथ कोई नहीं दुगिए पोस्चर भी काफी बढ़िया है इसका और जो मैंने आपके यूवी शोपर की बात करे थी फ्रेंड सस्पेंशन की तो वह भी नॉर्मली आप चला रहे हैं तो वह गटों में कवर करेगा कर दो